so hey guys, आज हम बात करने वाले हैं capcut के बारे में। capcut मोस्ट पॉपुलर ऐप है एंड्रॉयड एंड आईओएस के लिए।
मैं नहीं मानता।
तो आज के video में हम सीखेंगे capcut को कैसे यूज़ करें और अपनी video को प्रोफेशनली तरीके से कैसे एडिट करते हैं। तो video को एंड तक जरूर देखना और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार, बिल्कुल फ्री है। तो चलिए चलते हैं video की तरफ। तो यहाँ प्लस वाले साइन पर क्लिक करके हम अपना नया प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे। प्रोजेक्ट क्रिएट होने के बाद हम प्रोजेक्ट की सारी लेयर को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। फिर फॉर्मेट आइकन पर क्लिक करके हम अपनी video का रेजोल्यूशन सिलेक्ट कर सकते हैं कि video की साइज क्या रखनी है, जैसे कि Instagram के लिए video चाहिए, यूट्यूब के लिए चाहिए या कौन सी साइज के लिए चाहिए। फिर ऊपर जो बटन दिया गया है टेन एटी पी का, उस पर क्लिक करके हम video क्वालिटी डिसाइड कर सकते हैं, क्वालिटी को सिलेक्ट कर सकते हैं, हमें टेन एटी पी चाहिए या फोर के में चाहिए। और नीचे आपको फ्रेम रेट दिख रहा है, वो आप मैनुअली video के हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आता है एक्सपोर्ट का बटन, जिसकी मदद से आप अपने video को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और नीचे आपको दिख रहे हैं जो दो बटन, अंडू और रीडू, video को फुल स्क्रीन या रोटेट कर सकते हैं। तो चलते हैं मेन video की तरफ। जो हमारा आज का फर्स्ट पॉइंट है वह है ट्रिम फुटेज या ट्रिम video, जिसकी मदद से आप अपनी video को ट्रिम कर सकते हैं। नीचे दिए गए ट्रिम आइकन पर क्लिक करके video को स्प्लिट कर सकते हैं। करने के बाद जो फर्स्ट क्लिप है उसको हम सिलेक्ट करेंगे और फिर इसको डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद अगर वो क्लिप हमें वापस चाहिए तो हम अंडू के बटन पर क्लिक करेंगे ताकि वो क्लिप हमें वापस मिल जाए। और आप अपनी video को मैनुअली तरीके से भी आपको जितना चाहिए उतना आप ट्रिम कर सकते हैं। उसके लिए video को सिलेक्ट करेंगे, फिर व्हाइट वाले हैंडल की मदद से हम video को जितना चाहें उतना ट्रिम कर सकते हैं, स्टार्ट टू एंड तक। फिर जो ये capcut का लोगो आ रहा है उसको हम डिलीट कैसे कर सकते हैं, तो लोगो पर क्लिक करके नीचे डिलीट वाले आइकन पर क्लिक करके हम लोगो को डिलीट कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि है ओवरले, यानी हम video में दूसरी क्लिप को कैसे ऐड करें। तो उसके लिए नी-, नीचे ओवरले पर क्लिक करेंगे। यहाँ से हम एक video सिलेक्ट करते हैं, तो हम ये वाला video सिलेक्ट कर लेते हैं। तो देखो नीचे एक नई क्लिप आ चुकी है। इस लेयर को हम जैसे चाहें उसे जूम या जूम आउट कर सकते हैं। तो इसी तरह हम ओवरले की मदद से कितनी भी क्लिप्स को ऐड कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो है ट्रांजैक्शन। हम video में ट्रांजैक्शन कैसे ऐड करें, तो सबसे पहले जिस लेयर में हमको ट्रांजैक्शन ऐड करना है उस लेयर को सिलेक्ट करेंगे। फिर नीचे एनिमेशन आइकन पर क्लिक करेंगे, जिसमें हमें तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, in animation, out animation and combo animation. तो सबसे पहले हम इन एनिमेशन पर क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले हम इन एनिमेशन पर क्लिक करेंगे और जो एनिमेशन हमको चाहिए वो एनिमेशन को हम सिलेक्ट करके अप्लाई कर देंगे। फिर आगे हम दो क्लिप के बीच में ट्रांजैक्शन कैसे ऐड करते हैं वो देखते हैं। तो जो आपको बीच में वाइट प्लस का आइकन दिख रहा है उस पर क्लिक करेंगे और, और इनमें से आप कोई सा भी ट्रांजैक्शन यूज़ कर सकते हैं। अभी हम एक ट्रांजैक्शन यूज़ कर लेते हैं। इनमें से आप कोई भी ट्रांजैक्शन अप्लाई कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन अप्लाई होने के बाद सेंटर क्लिप को सिलेक्ट करेंगे। वीडियो में जूम इफेक्ट डालने के लिए हम सेंटर क्लिप को जूम करेंगे ताकि एक अच्छा जूम इफेक्ट अपने वीडियो में देख सकें। आप जैसे चाहें वो वीडियो को जूम या जूम आउट करके एनिमेशन डाल सकते हैं। तो बढ़ते हैं हमारे अगले स्टेप की तरफ जो कि है इफेक्ट। तो इफेक्ट ऐड करने के लिए नीचे इफेक्ट पर क्लिक करेंगे, फिर वीडियो इफेक्ट पर क्लिक करेंगे, फिर हमें अच्छा इफेक्ट चाहिए वो सिलेक्ट करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारे इफेक्ट दिए गए हैं। इसमें से जो इफेक्ट आपको पसंद आता है वो इफेक्ट आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ जो है बैकग्राउंड रिमूवल। इसकी मदद से आप अपने वीडियो से बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। जिस क्लिप का बैकग्राउंड रिमूव करना है उसको सिलेक्ट करेंगे, बैकग्राउंड रिमूव पर क्लिक करेंगे ताकि वीडियो का बैकग्राउंड रिमूव हो जाए। बढ़ते हैं अगले स्टेप की तरफ, ऑडियो। तो ऑडियो ऐड करने के साथ हम साउंड इफेक्ट और वॉइस ओवर भी ऐड कर सकते हैं। तो पहले हम साउंड पर क्लिक करेंगे तो हमें capcut की तरफ से दिए गए सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं जो हम हमारी वीडियो में यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर एक डिवाइस का भी ऑप्शन दिया गया है जिसकी मदद से हमारे डिवाइस में जो साउंड है हम यूज उसको भी यूज कर सकते हैं और अपनी वीडियो में अप्लाई कर। तो अभी के लिए हम एक ऑडियो सिलेक्ट कर लेते हैं। तो ऑडियो को ऐड करने के बाद हम बढ़ते हैं हमारे अगले स्टेप की तरफ जो है कलर ग्रेड। तो कलर ग्रेड को हम किसी भी सिंगल क्लिप या पूरी वीडियो में यूज कर सकते हैं। नीचे बढ़ते हैं हमारे लास्ट स्टेप की तरफ जो है वीडियो को एक्सपोर्ट कैसे करें। तो वीडियो को कंप्लीट एडिट हो जाने के बाद ऊपर दिए गए अप एरो पर क्लिक करके हम वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार, बिल्कुल फ्री है। और आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए
बाय बाय, टाटा।